इस क्षेत्र का विशेषता ये है, यहाँ जो भी श्रद्धालु बिल्व पत्र से और जल चढ़ा के बिल्व पत्र चढ़ाते हैं, उनकी सारे मनोकामना पूर्ति होती है।
हेलो दोस्तों, मैं shivvam panchola आप सभी का स्वागत करता हूं अपने यूट्यूब चैनल पे। तो दोस्तों, जैसा कि आप सभी को पता है, मैं इस चैनल के माध्यम से आप सभी को जिस भी डेस्टिनेशन पे मैं जाता हूं वहां का फूड, वहां के साइट सीन्स और वहां के होटल्स आप सभी के लिए कवर करता हूं। तो दोस्तों, आज मैं आप सभी के लिए जो जगह कवर करने वाला हूँ वो है आपका bilvkeshwar mahadev mandir. जी हाँ दोस्तों, ये जो मंदिर है ये आपके haridwar में स्थित है, जो कि harkipauri से सिर्फ और सिर्फ डेढ़ किलोमीटर की दूरी पर है। और डेढ़ किलोमीटर भी आगे नहीं, डेढ़ किलोमीटर पहले ही ये मंदिर आपका पड़ जाता है। तो आज मैं आपको अपनी वीडियो के माध्यम से बताने वाला हूं इस मंदिर की इंपॉर्टेंस, that mean इस मंदिर की महत्वता मैं आपको बताने वाला हूं, और साथ ही साथ यहां की हिस्ट्री के बारे में भी आज हम बात करने वाले हैं। तो वीडियो को अंत तक जरूर देखें ताकि आपको घर बैठे बैठे ही बिल्वकेश्वर महादेव के दर्शन हो जाए और आपको यहाँ आने से पहले इस मंदिर के बारे में सारी इंफॉर्मेशन भी मिल जाए।
har har mahadev. आज हम बात कर रहे हैं श्री प्राचीन bilvkeshwar mahadev mandir की इतिहास पर। जो माता पार्वती का कन्या स्वरूप के रूप में यहाँ आके माता पार्वती ने तीन हजार साल तपस्या की थी। और इस क्षेत्र का विशेषता ये है, ये बिल्व पर्वत है और यहाँ हर जगह आपको बिल्व पत्र का वृक्ष मिलेगा। तो माता पार्वती ने तीन हजार साल तपस्या के साथ उन्होंने ग्रहण भी बिल्व पत्र ही ग्रहण किए थे। और माता पार्वती तपस्या पूर्ण होते शिवजी ने जहाँ दर्शन दिए थे वो भी बिल्व वृक्ष के नीचे ही उन्होंने तपस्या की थी। आज भी उस मन, ये मंदिर बिल्व वृक्ष के नीचे ही है, लेकिन प्रस्तुत में कलयुग में जैसे युग परिवर्तन हुआ तो यहाँ के पेड़ में भी परिवर्तन हुआ, तो वो नीम की पेड़ के नीचे इस समय है।
इस क्षेत्र का विशेषता ये है, यहाँ जो भी श्रद्धालु बिल्व पत्र से और जल चढ़ा के बिल्व पत्र चढ़ाते हैं उनकी सारे मनोकामना पूर्ति होती है। आगे इस वीडियो में आपको दिखाए होंगे कि गौरी कुंड की, यहाँ से दो सौ मीटर की दूरी में है जो गौरी कुंड है, जहाँ माता रानी यहाँ तपस्या करके वहाँ विश्राम करते थे और वहाँ नहाते थे। और वहाँ की विशेषता यह है कि जो गौरी कुंड में जो भी कन्या स्वरूप में जो भी आज की डेट में जो भी आते हैं तो वहाँ श्रद्धा से पांच इतवार जो भी नहाते हैं उनकी मनोकामना पूर्ति होती है। जैसे शादी का हो या कोई भी रोग हो, चर्म रोग, यानी हर चीज़ का रोग की इलाज हो जाती है वहाँ नहाने से। और जो भी जिनका बच्चे नहीं हो रहे हो वहाँ श्रद्धा से जो पांच इतवार नहाते हैं उनका बच्चा भी हो जाते हैं। इस क्षेत्र का ये महत्व है। और बिल्वकेश्वर महादेव इतना प्राचीन है, यहाँ इस जगह का खोज आदि शंकराचार्य ने किए थे, जो उन्होंने स्कंद पुराण की उल्लेखन से ढूंढते हुए यहाँ पहुंचे थे कि यहाँ एक मंदिर होंगे। तो उन्होंने वृक्ष के नीचे मंदिर देखे और उन्होंने दुनिया के ये मंदिर को पूजन के लिए अखाड़ा की स्थापना के बाद उन्होंने अखाड़े को सौंपे, तो तब से अखाड़े के नागा महात्मा यहाँ की पूजा पाठ करते हैं। तो ये एक इस क्षेत्र का महत्व है। और आने वाले सभी श्रद्धालुओं को सभी को बिल्वकेश्वर महादेव की कृपा प्राप्त हो। इस क्षेत्र का व्यवस्था निरंजनी अखाड़े की महंत जी श्री दिगंबर बलबीरपुरी महाराज जी ने यहाँ की व्यवस्था आज आज की डेट में देख रहे हैं। और ये निरंजनी अखाड़े की ही स्थान है। har har mahadev.
भस्मी माता भस्मी पिता भस्मी चरण तारिणी है। ये भस्मी ही है जो इन जटाओं को पोषण पालन पोषण करती है। इसी से ये जटाएं सुंदर और सुडौल बनती है।
होप सो दोस्तों आप सभी को ये वीडियो देख के अच्छा लगा होगा। अगर आपको ये वीडियो देख के अच्छा लगा है, जिस तरीके से हमने आपके लिए यहाँ की हिस्ट्री कवर करी है, यहाँ की इंपॉर्टेंस, यहाँ की महत्वता आपको बताई है और सारे मंदिर जो हमने आप सभी के लिए कवर किए हैं यहाँ पे, अगर ये सब देख के अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करना ना भूले। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को जल्दी सब्सक्राइब करें और साथ ही साथ उसके बगल वाला बेल आइकन जरूर प्रेस करें ताकि जब कभी मैं ऐसी डेस्टिनेशन कवर करूँ, ऐसी जगह आप सभी के लिए कवर करूँ तो आपको नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले। तब तक के लिए चैनल को देखने के लिए, वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।